हाय फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज जो हम आए हुए हैं आप लोगों के सामने, उसका मेन रीज़न ये है कि अठारह तारीख को गवर्नमेंट ने एक नया गाइडलाइन लाया है। इसको एफ ई क्यू क्वेश्चन के तरह दिया गया है, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। अब इसमें है क्या कि इस गाइडलाइन को तीन पन्ने का लाने का कोई ज़रूरत नहीं था। इन लोगों को कुछ काम नहीं रहता है तो कुछ ना कुछ जो है बच्चों को थमा देते हैं। लास्ट ईयर अठारह तारीख को याद ही होगा, लास्ट ईयर अठारह नवंबर को इन्होंने एक झुंझुना थमाया था बच्चों को। उस दिन से बच्चे आज तक परेशान हैं और इस साल एक और नया फलसफा लेके आए हैं। अभी है क्या कि इसमें इन्होंने किया क्या है कि दो साल जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वाले हैं उनको बोला है कि आप ऑनलाइन तैयारी करें। सेकेंड ईयर से फिफ्थ ईयर के बच्चे जो हैं, जो फिफ्थ ईयर में जाएंगे, सेकेंड ईयर से fifth year second year pass out बच्चे जो होते हैं, उन लोगों को बोले कि आप ट्रांसफर ले सकते हैं। छठे साल तक जो भी बच्चे हैं सारे ट्रांसफर ले सकते हैं। और जो भी बाकी बच्चे हैं को उन लोगों को ऑनलाइन पढ़ाई बंद करवा दिया है। तो सारा सिस्टम ये है। इस सिस्टम के हिसाब से अगर हमारे बच्चे जो यूक्रेन या चाइना में पढ़ाई कर रहे हैं और वो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में हैं तो वो ऑनलाइन पढ़ाई उसी यूनिवर्सिटी से करेंगे। और जो उसके बाद के बच्चे हैं, वो बच्चे जो भी उसके बाद के बच्चे हैं उनका ऑनलाइन ट्रांसफर होगा। और साथ में उन्होंने एक और चीज बताया है कि कोई भी कॉलेज में mobility program नाम का कुछ नहीं होगा। mobility program में ये था कि बच्चे अपना इस साल जो है यूक्रेन से निकल करके किसी और कंट्री में पढ़ लेंगे और फिर अगले साल वापस यूक्रेन आ जाएंगे। इसीलिए उस प्रोग्राम को N M C ने सीधे सीधे मना कर दिया है कि इस तरह का कोई प्रोग्राम किसी कॉलेज में नहीं चलेगा और फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वाले बच्चे ऑनलाइन क्लास कर सकते हैं। उन्होंने ये क्लियर कर दिया है। इसके अलावा इन्होंने इंटर्नशिप के बारे में क्लियर टू कट बता दिया है कि जो भी बच्चे इस साल तक पास आउट हैं या होंगे उनको दो साल का इंटर्नशिप करना है। दो हज़ार बाईस में अगर कोई पास किया है तो उसको दो साल का इंटर्नशिप करना ही है। और नॉर्म्स आने से पहले जो भी पास आउट हैं उनके लिए जो दो हज़ार दो का एप्लीकेशन था वही लागू रहेगा। टोटल ये पंद्रह क्वेश्चन का मूल सारांश यही है और इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं बताया गया है। ठीक है, आप जो है आराम से अपनी डिग्री को दूसरे यूनिवर्सिटी में ट्रांसफर ले सकते हैं और आराम से अपनी पढ़ाई को वहीं कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको जो डिग्री मिलेगी वहां से उसी डिग्री के आधार पर आपको एम सी आई से Certificate मिल जाएगा, उसी डिग्री के आधार पर आपका आगे का कोर्स हो जाएगा। और साथ ही इन्होंने ये भी बता दिया है कि मैं एक और गाइडलाइन लाऊंगा, वो गाइडलाइन मुझे लगता है कि ये फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वाले बच्चों के लिए होगा, कि हो सकता है कि ये फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों को भी अदर कंट्री में ट्रांसफर दे दे।
तो जो भी नई गाइडलाइन आएगी, जो भी चीज आएगा, वो मैं आप लोगों को इस पास लेके आऊंगा। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी जानकारियां चाहिए उसके लिए आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे जो है आप कॉल कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। और नीचे लिंक हमने दे दिया है, इसमें आपको अगर किसी तरह का कोई क्वेश्चन आंसर करना हो उस पर जाकर के आप आराम से क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। All the best, thank you.